नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ALL ABOUT TAXES में। मैं CA MANOJ GUPTA और आज हम अपने इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अगर आप GST के अंदर जुलाई 2017 से मार्च 2017 के बीच कोई भी परचेज invoice जिसका INPUT TAX CREDIT लेना आप भूल गए हैं या फिर किसी भी वजह से आप INPUT TAX CREDIT ले नहीं पाए हैं, ऐसे में उस परचेज से रिलेटेड INPUT TAX CREDIT कैसे लिया जाएगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, अगर आप GST और INCOME TAX से रिलेटेड अपडेट्स पाना चाहते हैं। बार बार एक सवाल पूछा जा रहा है, सर जुलाई 2017 से मार्च 2017 के बीच अगर कोई परचेज invoice जिस पर कि INPUT TAX CREDIT eligible था लेकिन हम उसका INPUT TAX CREDIT लेना भूल गए या किसी वजह से नहीं ले पाए, तो क्या अब financial year close होने के बाद हम वह INPUT TAX CREDIT ले सकते हैं? तो दोस्तों, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। GST लॉ के अंदर सेक्शन 16 में एक डेट दी गई है जिस डेट तक आप यह INPUT TAX CREDIT avail कर सकते हैं, लेकिन अगर यह डेट एक्सपायर हो गई तो आप इसके बाद यह INPUT TAX CREDIT नहीं ले पाएंगे। अब बात आती है कि वह डेट कौन सी है। सेक्शन 16 में बेसिकली दो डेट्स दी गई हैं और इन दो डेट्स में से जो भी डेट पहले आएगी उस डेट तक ही आप वह INPUT TAX CREDIT avail कर सकते हैं। और जो दो डेट्स दी गई हैं वह है due date of furnishing of return under section 39 for the month of September following the end of financial year to which such invoice or invoice relating to such debit note pertains, और दूसरी डेट है furnishing of the relevant annual return. इन दोनों में से जो भी डेट पहले होगी आप उस डेट तक ही INPUT TAX CREDIT ले सकते हैं, उसके बाद आप वह INPUT TAX CREDIT नहीं ले पाएंगे। तो जो पहली डेट दी गई है कि जिस भी परचेज invoice का आप INPUT TAX CREDIT लेना भूल गए हैं उस financial year के जो नेक्स्ट financial year है उसमें जो September मंथ है उस September मंथ की जो return आप फाइल करेंगे उस return की जो due date होगी, एक तो वह डेट दी गई है और दूसरी डेट दी गई है जो भी financial year जिस की परचेज का आप INPUT TAX CREDIT लेना भूल गए हैं उस financial year की annual return file करने की जो डेट है वह डेट। इन दोनों डेट में से जो भी डेट पहले आएगी उस डेट तक ही आप INPUT TAX CREDIT ले पाएंगे।
पहली डेट दी गई है, एग्जाम्पल के लिए आप financial year 2017-18 के किसी परचेज invoice का क्रेडिट लेना भूल गए हैं तो financial year 17-18 से जो नेक्स्ट financial year है वो है financial year 2018-19, जिसमें कि September मंथ की जो return file करनी है उसकी due date है 20 अक्टूबर 2018। तो एक डेट तो आपको दी गई है 20 अक्टूबर 2018 और दूसरी डेट दी गई है कि financial year 2017-18 की जो आप annual return file करेंगे वह डेट। इन दोनों डेट में से जो भी डेट पहले होगी उस डेट तक ही आप INPUT TAX CREDIT लेने के लिए एलिजिबल हैं, उसके बाद आप INPUT TAX CREDIT नहीं ले पाएंगे। तो एग्जाम्पल के लिए अगर आप जुलाई 2017 के किसी परचेज invoice का INPUT TAX CREDIT लेना भूल गए हैं तो आप यह INPUT TAX CREDIT 20 अक्टूबर 2018 और date of filing of annual return, let's say आप अपनी annual return file कर देते हैं 15 सितंबर 2018, तो 20 अक्टूबर 2018 और 15 सितंबर 2018 इनमें से जो भी डेट पहले है वह डेट जो कि है 15 सितंबर 2018, तो आप financial year 2017-18 के किसी भी परचेज invoice का INPUT TAX CREDIT 15 सितंबर 2018 तक ही ले पाएंगे। लेकिन अगर आप annual return file करते हैं 31 अक्टूबर 2018 को, तो ऐसे में जो डेट पहले होगी वह होगी 20 अक्टूबर 2018। तो ऐसी सिचुएशन में आप जो INPUT TAX CREDIT लेना भूल गए हैं वह आप 20 अक्टूबर 2018 तक ले सकते हैं। तो I hope friend अब आपको आंसर मिल गया होगा कि अगर आप financial year 2017-18 में किसी भी परचेज invoice का INPUT TAX CREDIT लेना भूल गए हैं तो आप उसको कब तक ले सकते हैं। अप्रैल 2018 की return file करने वाले हैं उसमें भी ले सकते हैं, मई 2018 की return file करेंगे उसमें भी ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, जैसे ही अगर आप 20 अक्टूबर से पहले अपनी annual return file कर देते हैं तो यह डेट आपकी date of filing of annual return तक ही रहेगी और date of filing of annual return तक ही आप INPUT TAX CREDIT ले पाएंगे। लेकिन अगर आप अपनी annual return 20 अक्टूबर 2018 के बाद फाइल करते हैं तो आप ऐसे में 20 अक्टूबर 2018 तक ही INPUT TAX CREDIT ले पाएंगे। तो I hope friends मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई। देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए हमारे चैनल ALL ABOUT TAXES को।